How to stay motivated after a failure. आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि we learn from failure and not from success. और बार बार इस डिस्कशन में मैं यही बात मेंटेन कर रहा हूं कि जितना ज़्यादा हम अपनी असफलताओं से सीखते हैं उतना हम अपनी सफलता पे नहीं सीखते। उस समय तो हम, जैसे कि मैंने बताया कि फ्लो का पार्ट होते हैं, बह रहे होते हैं, हमारे प्लान सक्सेसफुल हो रहे होते हैं, लेकिन असफलता हमें बहुत सिखाती है। असफलता सिखाती तो है, लेकिन मोटिवेटेड रहना एक माइंडसेट है, तो कैसे रहा जाए, वो कौन से तौर तरीके हैं जिनसे हम जब असफल हो रहे हों या हमारा कोई टारगेट अचीव ना हो रहा हो तो हम कैसे स्टे मोटिवेटेड मोड में रह सकते हैं। नंबर वन पॉइंट इज, आप अपने कमिटमेंट का लेवल बढ़ाएं, अपनी प्रतिबद्धता का लेवल बढ़ाएं। ये केवल इमोशनल होने का कार्य नहीं है, अपनी भावनाओं से आप अपने वर्क को ना हैंडल करें, क्योंकि जब आप असफल होते हैं तो कई बार आपकी आपके इमोशंस भी ऑन अ हाई होते हैं, वही आपको डिमोटिवेटेड कर रहे होते हैं। लेकिन यही टाइम होता है अपना कमिटमेंट लेवल बढ़ाने का। अब कमिटमेंट लेवल क्या हो सकता है, वो इन टर्म्स ऑफ आपके एफर्ट हो सकता है, आपके फाइनेंसेस हो सकता है, आपकी डीप कमिटमेंट टूवर्ड्स आपके काम के प्रति हो सकती है कि आप भाई अगर एक मार्केट में हैं तो अब आप उस एक मार्केट में और डीप जाते हैं कि और क्या नए नए रेवेन्यूज ला सकते हैं हम अपने सिस्टम में। अगर आप खिलाड़ी हैं तो अब आप अपनी गेम के दूसरे एस्पेक्ट पे भी काम करते हैं कि मेरी रनिंग बिटवीन द विकेट को मैं इंप्रूव कर लेता हूं, या मेरी फील्डिंग स्किल्स में भी दम होनी चाहिए, मेरे एथलेटिसिज्म में दम होनी चाहिए, मेरी बॉडी में दम होनी चाहिए। स्टूडेंट हैं तो आप मानते हैं कि मेरे मार्क्स लगातार कम हो रहे हैं, लेट्स से फिजिक्स में या केमिस्ट्री में या बायो में, तो मैं इस सब्जेक्ट के इस पॉइंट को ऐसे अप्रोच करता हूं। आपका लेवल ऑफ कमिटमेंट है क्या और उसको आप कैसे रेज कर सकते हैं। तो आठ घंटे पढ़ने वाला दस घंटे पढ़ने लगता है। बिजनेस में एक्स टाइम देने वाला एक्स प्लस टेन टाइम देने लगता है, या फाइनेंसेस का कमिटमेंट बढ़ा देता है। तो आपको अपना कमिटमेंट बढ़ाना है, आपको अपने इमोशंस को नहीं बढ़ाना है। You have to raise the level of your commitment. बार बार बात हो रही कि ये ये सफलता बहुत पसीना मांगती है। It requires a lot of efforts. अपने एफर्ट्स के लेवल को बढ़ाइए, उसका अमाउंट बढ़ाइए एफर्ट का, और ये चौतरफा बढ़ाइए। ये नहीं कि आपकी अपनी मेहनत से काम हो जाएगा, और ये केवल मेहनत भी नहीं हो सकती। हो सकता है कि आपका स्ट्रैटेजिक जो ओरिएंटेशन है उस पर आपने समय कम दिया हो। आठ घंटे आप काम करें, लेकिन जिन चीज़ों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है आपके बिजनेस को, आप उसमें कितना टाइम फोकस्ड होते हैं। तो ये बहुत सारा स्वेट बनाने वाला काम है, यानी पसीना बहाने वाला काम है।
चैलेंजेस आएंगे ही आएंगे। किस लेवल के चैलेंजेस हैं आपको उनको एंटिसिपेट करना है, आपको उनको एंटिसिपेट करके उनकी रणनीति बनानी है, उनको हैंडल करने की। आप ये मान के चलेंगे कि आप दुनिया के सबसे लकी आदमी हैं और आपको कोई बाधा नहीं आएगी, ये होने वाला नहीं है। लेकिन होगा क्या, आप हर बार हर प्लान के पार्ट पर अपना केवल सिंगल प्लान मत रखें, आपके प्लान बी और प्लान सी सारे तैयार होने चाहिए और आपको इस पूरे खेल को वैसे ही अप्रोच करना चाहिए, चाहे ये पढ़ाई हो, चाहे ये गेम्स हो, चाहे ये व्यापार हो। तो you need to be sure about कि आपने अपनी बाधाओं को, जो ऑड्स हैं, उनको कैसे एड्रेस करना है, उन चैलेंजेस को कैसे फेस करना है और उनको कैसे ओवरकम करके आगे बढ़ जाना है, सफल हो जाना है। सफलता के बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं अब, क्योंकि हम लोग बहुत देर से असफलता, उनसे क्या सीखें, कैसे अपने को रीस्ट्रक्चर करें, इस बारे में सारी बातचीत कर रहे हैं। लेकिन सफलता एक माइंडसेट होती है। सफल होने के लिए जो प्री कंडीशन होती है उस पर भी गौर करना बहुत ज़रूरी है। तो आप जब भी कभी पास्ट में सक्सेसफुल हुए हों, आपको अपनी पास्ट सक्सेसेस को रिहर्स करना होगा, उनका पूर्व अभ्यास करना होगा, मेंटली आपको जीतने का विजन लेना होगा। और विश्वास मानिए, ये जो मेंटल एक्सरसाइज है जिसमें आप विजन लेते हैं किसी भी तरह से सफल हो जाने का, जो अपनी पास्ट सक्सेसेस का रिवीजन है वो आप करते हैं तो आप विनर माइंडसेट में आने लगते हैं। क्योंकि असफलता का एक डेंट ये होता है कि हमारी जो जो विनिंग साइकोलॉजी होती है वो बड़े लो लेवल पर ऑपरेट कर रही होती है। तो इस पॉइंट के माध्यम से मैं कहना चाह रहा हूं कि आपकी जो विनिंग साइकोलॉजी है आप उस पर काम करें, आप अपनी पास्ट सक्सेसेस को रिकॉल करें, किन कारणों से आप सफल हुए थे ये जानें, समझें, नोट डाउन करें, यानी वो सब आपके अंदर है। एंड काइंडली अपना जो विनिंग साइकोलॉजी है उसके लेवल को भी बढ़ाएं। और जो लास्ट पॉइंट है वो कि आप अपना ध्यान शिफ्ट करें। आपके पास चॉइसेस हैं, आप असफलता के कारण जो फ्रस्ट्रेशन है, जो इरिटेशन है, जो डीमोटिवेशन है, आप उस जोन में रह सकते हैं, उस कमरे में रह सकते हैं और लगातार रह सकते हैं, लेकिन उससे कोई फ़ायदा तो नहीं हुआ है किसी को, ना अपने को होने वाला है। आपकी एक चॉइस ये भी है कि आप वहाँ से निकलकर वापस से अपने काम को करने के नए तौर तरीके, बेटर प्लानिंग, ज़्यादा लेवल ऑफ कमिटमेंट, कैसे हम फिर से जीतेंगे, इन सारी चीज़ों पर फोकस कर लें, इस पॉजिटिव रूम में आ जाएं। तो ये चॉइस है between a negative room and a positive room. और मेरा और दुनिया के हर आदमी का यही मानना होगा कि हमको पॉजिटिव रूम में रहना है, लाइट का पार्ट बनना है, डार्कनेस का पार्ट नहीं बनना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपना ध्यान भी शिफ्ट रखें। आप एक तस्वीर देख रहे हैं, मिस्टर बिल गेट्स दुनिया के सबसे बड़े टेक एंटरप्रेन्योर के तौर पर इनको जाना जाता है और इनके बारे में मतलब you have to know him to understand it. Mister Gates बहुत बार बहुत बार असफल हुए। He was he failed in Harvard in fact वो हार्वर्ड से हट गए थे और तो उनका कहना है it's fine to celebrate success but it is more important to heed the lessons of failure. यानी कि सक्सेस को तो सेलिब्रेट करिए, लेकिन असफलता जो जो पाठ पढ़ा रही है, जो लेसन्स हमें दे रही है, उन पर गौर करिए। तो मिस्टर गेट्स की जो पहली कंपनी <laughs> इन्होंने लॉन्च की थी, जो बनाई थी और दो साल चलाई थी, वो भी फेल हो गई थी। और इस तरह के फेलियर्स पे, बट ये टेक्नोलॉजी और आईटी के प्रति जो पैशनेट बिजनेसमैन हुए हैं और उन्होंने जो फॉर्च्यून्स बनाए हैं अपने लिए, उनमें बिल गेट्स का नाम सर्वोपरि इसलिए भी लिया जाता है कि किसी भी failure को उन्होंने नज़रअंदाज किया और उनका ये मानना था कि मेरा पोटेंशियल बहुत बड़ी चीज़ को करने का है और वो उस पर कॉन्स्टेंटली कमिटेड रहे। तो he is a fine example of and likely जो उन्होंने कहा भी है कि it is fine to celebrate success but it is more important to heed the lessons of failures. जो पाठ पढ़ाया है असफलता ने, उसके बारे में भी बात करना, उसको समझना और उसको अपने प्लान्स में बजट करना बहुत ज़रूरी है।
जोश है, जज्बा है और है चाह शुरू करने की खुद का व्यवसाय, तो आपके लिए हम लाए हैं एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसके जरिए आप पा सकते हैं न केवल बिजनेस के हर एस्पेक्ट की डीप नॉलेज, साथ ही साथ पा सकते हैं एक्सपर्ट से डायरेक्ट इंटरेक्शन और अपने व्यवसाय से संबंधित किसी भी सवाल का जवाब। बस आपको ज्वाइन करना है business pathshala का सेशन मंडे टू फ्राइडे दोपहर तीन बजे से चार बजे तक। business pathshala से जुड़िए और व्यवसाय के पाठ हमारे साथ पढ़िए।